श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज चाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तों आज का दिन आप के लिए बहुत बढ़िया रहेगा चंद्र की पोजिशन भी आज बहुत बढ़िया है आज चंद्र आपकी कुंडली में पहले स्थान म आज सभी क्षेत्रों में काम करने वाले लोगों के लिए दिन मज़ेदा रहने वाला है सुबह से ही प्रसनता और उत्सा से भरे रहोगे बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहोगे साथ में सक्सेस भी मिलती दिकाई दे रही है ये समय सेलिब्रेट करने का रहेगा हमें हमारे ज प्रसनों की खुशी के लिए उन्हें आनंदित करने के लिए उनके साथ समय विताना जरूरी रहेगा इस दिन आप और आपके पार्टनर की वी जो रिलेशन है वो और मजबूत बनेगे दामपत्ति जीवन के हिसाब से सारी परिस्तितिया अनुकुल है पुरानी कुछ खट चल रही है तो दूर करने के प्रयास जरूर करे समय आपके पक्ष में है घर परिवार में शांती खुशाली और आनंद से भरा माहो रहेगा ये समय किसी चीज की खरिदारी करने के लिए भी काफी अच्छा है तो आप कोई बड़ी चीज भी इस दिन खरिच सकते है अगर प पहले से ही किसी से जुड़े हुए है तो शादी के लिए प्रस्ताव रख सकते है आपके माता पिता के सामने शादी के लिए प्रस्ताव रखना है तो सफलता मिल सकती है समय हर तरह से अनुकुल रहेगा इस वक्त कोई नया व्यक्ति आपके जीवन में आने की संभावना भ स्टूडन्स के लिए भी ये समय शुब रहेगा पढ़ाई में कॉंसंट्रेट कर पाओगे इस समय विद्या ग्रहन करना आपके लिए आसान नजर आ रहा है भागे का साथ और आपका परिश्रम आपके लिए रंग लिकर आएगा इस समय में आप मेहनती रहोगे और लगन के स आप काम करोगे भागे भी साथ दे रहा है तो सफलता आपको जरूर मिलेगी अगर स्वास्ति की बाद करते हैं तो स्वास्ति के लिए भी समय अनुकुल है आपके डायेट में प्रोटीन से भरे बादाम का प्रयोग जरूर करना चाहिए रोज दूत का सेवन करें यह प्रो और मस्त रह सके अगर आप पूरी तरह से स्वस्त वेक्ति है तो कभी बीच में अगर फासफूर का सेवन आप करते भी है तो कोई फार्क नहीं पड़ेगा लेकिन जो लोग बीमार है उन्हें इन चीजों से दूर ही रहना चाहिए तो दोस्तों खान पान अच्छा रखे की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए क अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है, जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है। और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़ जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं, तो ये अशुब होता है, क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है, इससे उन्नती में बाधा आती है, इसलिए आप अपन के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, ये तो बहुत ही गलत है, साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उनके रखे साप सूत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे कि वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते है ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखें जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पा सकते हैं उतना नहीं पा सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीचे रखेंगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है, जी हाँ, सीडियों के नीचे कूडा, कच्रा, कबार अगर हम जमा करके रखते हैं, कोई भी सामान रखते हैं, तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसन्न नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों, इन चीजों पर ध्यान रखें, हमारे घर की सीडिया होती है, उनकी नीचे की जगा, हमेशा साप, सुत्री रखे, क्लीन रखें, साथी दोस्तों, अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को अ है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चिड़-चिड़ा हट ह और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है। आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है। इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है। इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे मौज़ा रखना है। दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वह बिलकुल भी शुब नहीं है। जी हाँ वह अशुब माना जाता है। घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है। क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर मे नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा सापसुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की सापसपाई ज़रूर करे दोस्तों मुख्य द्वार भी हमेशा सापसुत्रा रखे मुख्यदार मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटनाए गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद